Delhi के सीएम Arvind Kejriwal को लेकर कुछ ही देर में बड़ा फैसला आने वाला है।
एक Arvind Kejriwal.
आम आदमी पार्टी। Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद सबसे बड़ा सवाल।
Arvind Kejriwal, जी हां, कौन नहीं जानता Delhi के सीएम Arvind Kejriwal को, जो कि आबकारी नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग में पिछले कुछ समय से ईडी की हिरासत में है। और आजाद भारत के इतिहास में यह पहली बार हुआ है कि जब किसी राज्य के मौजूदा सीएम को जेल में डाला गया है,
Story right now, Arvind Kejriwal has been arrested.
और वो भी तब जब उस पर कोई आरोप साबित नहीं हुआ है। तो साथियों, हो क्या रहा है देश के अंदर, जब किसी मुख्यमंत्री पर आरोप ही साबित नहीं हो रहा है फिर भी उसको जेल में डाला जा रहा है।
Delhi के सीएम केजरीवाल की गिरफ्तारी सियासी गलियारों में बहस का मुद्दा बन गई है।
साथियों, साल 2017 में ईडी को कुछ विशेष अधिकार दे दिए, जिसके अंतर्गत अगर ईडी आपको Arrest कर लेती है और आपको जेल में डाल देती है तो आपको तब तक बेल नहीं मिल सकती है जब तक आप इनोसेंट साबित नहीं होते हो। और ऐसा ही कुछ हुआ Arvind Kejriwal के साथ में। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक ईडी को Arvind Kejriwal के पास से चार आईफोन मिले और चारों ही आईफोन स्विच ऑफ थे। अब ईडी को उनके अंदर का डाटा एक्सेस करना था, इसलिए उन्होंने Arvind Kejriwal से उसका पासवर्ड पूछा, लेकिन Arvind Kejriwal ने पासवर्ड देने से मना कर दिया कि जैसा कि हमें भी पता है कि अगर कोई बंदा नहीं चाहे तो वह अपने फोन का पासवर्ड बताने के लिए उसको Police मजबूर नहीं कर सकती है, क्योंकि ये तो वही हो गया ना कि अपने खिलाफ खुद सबूत देना, तो इसके लिए Government कभी भी इजाजत नहीं देती है। तो ईडी ने कहा कि भाई मत दो हमें पासवर्ड, हमें जरूरत ही नहीं है, हम तो एक जांच एजेंसी हैं और हम अपने खुद के बेस पे अमेरिका जाकर के एप्पल कंपनी से पासवर्ड ले लेंगे। और इसी अपने रुतबे को लेकर के ईडी चली गई अमेरिका आईफोन के पास और वहां जाकर कहा कि भाई हम एक इंडियन जांच एजेंसी हैं और हमें Arvind Kejriwal के फोन का एक्सेस चाहिए। तो इसमें साथियों एप्पल ने ईडी को साफ मना कर दिया कि हम अपने किसी भी यूजर का एक्सेस आपको नहीं दे सकते हैं, क्योंकि साथियों एप्पल अपने सिक्योरिटी फीचर्स के कारण ही फेमस है और इसी के लिए लोग लाखों रुपए पे भी करते हैं एप्पल के फोन के लिए। एप्पल की ओर से अपने यूजर्स के लिए एक पासकोड की व्यवस्था की जाती है और वह पासकोड यूजर अपने फोन में एंटर कर लेता है तो उसके बाद में उस पासकोड के बिना उस फोन को एक्सेस करना नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि वह पासकोड डालने के बाद में उस आईफोन का पूरा डाटा 256 बिट एईएस एन्क्रिप्शन के द्वारा एनक्रिप्ट कर दिया जाता है और जिसको आईफोन खुद भी और जिसको कंपनी खुद भी डिक्रिप्ट नहीं कर सकती है। और आईफोन अपने यूजर्स को एक ऐसी फैसिलिटी भी देती है जिसमें अगर कोई बंदा बार-बार गलत पासवर्ड एंटर करे तो पूरा का पूरा फोन रीसेट हो सकता है।
अब यहां पर आकर साथियों एप्पल और एंड्रॉइड मोबाइल के बीच में बहस छिड़ गई कि कौन बेस्ट है। तो अगर सिक्योरिटी फीचर्स की बात करें तो आईफोन का मुकाबला एंड्रॉइड फोन नहीं कर सकता है, क्योंकि आईफोन के अंदर आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया जाता है जो कि एप्पल के द्वारा जनरेट किया गया है, और दूसरी तरफ एंड्रॉइड के अंदर गूगल के द्वारा एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया जाता है जो कि आईफोन से कम पावरफुल होता है। और आईफोन अपनी सिक्योरिटी के लिए काफी पॉपुलर है। आईफोन अपने यूजर्स को इकोसिस्टम प्रोवाइड करता है जिसमें समय-समय पर वह अपनी सिक्योरिटी फीचर्स के अंदर अपडेट देता रहता है। आईफोन में एक फीचर होता है इरेज डाटा, जिसको ऑन करने के बाद में अगर 10 बार से ज्यादा कोई बंदा उसमें गलत पासवर्ड एंटर करता है तो वह फोन पूरा का पूरा रीसेट हो जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि जैसे हम अपने एंड्रॉइड फोन में 5 बार से ज्यादा गलत पासवर्ड एंटर करते हैं तो हमारा फोन 30 सेकंड के लिए लॉक हो जाता है, और वापस फिर हम 5 बार गलत पासवर्ड एंटर करते हैं तो वापस 30 सेकंड के लिए वह लॉक हो जाता है। लेकिन आईफोन के साथ ऐसा नहीं है। आईफोन में यह समय हर बार बढ़ता जाएगा, मतलब कुछ मिनटों से स्टार्ट होकर के वह कई सालों के अंदर जा सकता है। इसके साथ साथ आईफोन अपने डाटा को एनक्रिप्ट भी कर देता है। एनक्रिप्ट का मतलब साथियों जो ओरिजिनल डाटा होता है उसको साइफर टेक्स्ट के अंदर वह कन्वर्ट कर देता है, जिसको कंपनी खुद भी डिक्रिप्ट नहीं कर सकती है। हैकिंग, हैकिंग कोई नया शब्द नहीं है साथियों। 2015-16 में सैन बर्नार्डिनो गोलीबारी हत्याकांड में जब एप्पल को बैकडोर नामक सॉफ्टवेयर बनाने के लिए कहा गया तो एप्पल ने मना कर दिया, तो इसमें एफबीआई ने हैकर्स का सहारा लिया। ऑस्ट्रेलिया की सुरक्षा फर्म अजमत ने आईफोन ओपन करके दिया, लेकिन इसके लिए एफबीआई को 1 मिलियन डॉलर यानी कि 7 करोड़ रुपए का भुगतान करना पड़ा। और वैसे वो आईफोन ओपन कैसे हुआ यह आज भी सवाल बना हुआ है, क्योंकि उस ऑस्ट्रेलियन अजमत फर्म ने कहा कि हमने आईफोन के चार्जिंग पोर्ट में कुछ खामियां तलाशी थी और फिर एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम तैयार करके लाखों कॉम्बिनेशन को सेट करके उस फोन को अनलॉक किया था। और यह एक ऐसा अकेला मामला है जो आज तक सामने आया है। तो इसका मतलब साथियों आप आईफोन के सिक्योरिटी सिस्टम को सोच सकते हो कि वह कितना पावरफुल होगा। जब इतनी बड़ी-बड़ी सिक्योरिटी एजेंसियां हाथ ऊपर कर रही हैं तो नॉर्मल हैकर्स का तो इसमें कोई रोल ही नहीं बचा। तो साथियों जल्द मिलते हैं एक ऐसे ही मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।